सभी का स्वागत है इस पर्टिकुलर वीडियो में, जहां पर हम बात करने वाले हैं आखिर जो आपराधिक मामले होते हैं, जो क्रिमिनल प्रवृत्ति के मामले होते हैं, क्रिमिनल मैटर्स में साबित करने का भार किसके ऊपर होता है, यानी आपने कोई अपराध किया, अब इस बात को कौन साबित करेगा और आपको अगर कोर्ट में सज़ा मिलनी है या आपने जो भी अपराध किया है उसके लिए आपको सज़ा होनी है तो इससे साबित करना ही पड़ेगा। एविडेंस काफ़ी ज़रूरी होते हैं, साक्ष्य बहुत ज़रूरी होते हैं और ये साबित करने का भार किसके ऊपर होता है, burden of proof किसके ऊपर होता है, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे। जी हाँ, नमस्कार, आप सभी ने शुरुआत legal advice में अशोक पांडे के साथ में की है और इस पर्टिकुलर वीडियो में आपका टॉपिक मैंने आपको क्लियर किया। चलिए ज़रा बात करते हैं कि किस तरीके से जो burden of proof है आपराधिक मामलों में खासकर वो साबित करने का एक भार रहता है, एक बर्डन रहता है। वो हमेशा जो burden of proof है वो रहता है प्रोसिक्यूशन पे। प्रोसिक्यूशन का मतलब सरकार, राज्य सरकार, स्टेट गवर्नमेंट। तो सरकार के ऊपर ये प्रोसिक्यूशन के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो साबित करे। सरकारी वकील आपने सुना होगा, जी हाँ, वो प्रोसिक्यूशन यानी सरकार की तरफ से लड़ते हैं। तो अगर मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल आपने कोई अपराध किया, अपराध करने के बाद में जिसके खिलाफ आपने ये किया उसने एफआईआर दर्ज की। एफआईआर दर्ज करने के बाद की क्या प्रक्रिया है? जी हाँ, एफआईआर दर्ज करने के बाद में उसके ऊपर पूरा का पूरा इन्वेस्टिगेशन होती है। इन्वेस्टिगेशन कौन करेगा? पुलिस करेगी। पुलिस सारे सबूत इकट्ठे करती है। अब पुलिस किसके अंडर काम करती है ये आपको समझना ज़रूरी है। वो राज्य सरकार के अंतर्गत काम करती है। जब राज्य सरकार के अंतर्गत, जैसे सीबीआई हो गई, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, वो केंद्र सरकार के अंतर्गत कार्य करती है, लेकिन है तो सरकार के अंतर्गत ही। तो इसी तरीके से सारे के सारे जो एविडेंस हैं, जो साक्ष्य है, वो कलेक्ट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी हुई? वो हुई गवर्नमेंट की। गवर्नमेंट के ऑन बिहाफ कौन कर रहा है? पुलिस। पुलिस कलेक्ट करने के बाद किस, किसको दे रहा है? प्रोसिक्यूशन को। प्रोसिक्यूशन में कौन कॉन्टेस्ट कर रहा है कोर्ट में, वो सारी चीज़ें कौन सामने लेकर के आ रहा है? कानून का जानकार जो कि वकील है, और वही वकील आपका सरकारी वकील होता है। हाई कोर्ट में जैसे हम पैनल लॉयर्स बोलते हैं, सुप्रीम कोर्ट में पैनल लॉयर्स बोलते हैं, गवर्नमेंट एडवोकेट्स बोलते हैं, वैसे ही सबॉर्डिनेट कोर्ट में भी जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स होती हैं वहाँ पर भी सरकारी वकील होते हैं। और क्रिमिनल मामले प्रोसिक्यूशन के ऊपर बर्डन होता है, जिम्मेदारी होती है, जवाबदारी होती है कि वो साबित करें कि ऐसी घटना घटी थी, इस व्यक्ति ने किया था और उसके पीछे ये सारे साक्ष्य हैं। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह समझनी है कि तब तक जब तक ये साबित ना हो जाए कि ये अपराध हुआ है और आपने किया है या मैंने किया है, तब तक आप या मैं करने वाला जो व्यक्ति है उसे इनोसेंट माना जाएगा, यानी ऐसा समझा जाएगा कि उसने कोई अपराध नहीं किया। इसी वजह से जमानत का ही प्रोविजन होता है। अब इसके बाद में एक बात हमें यह भी समझनी पड़ेगी कि जो सारे के सारे एविडेंस हैं वो एविडेंस बहुत ज़रूरी होते हैं, और जहां पर केस कमज़ोर हो तो इस कमज़ोर केस का एडवांटेज किसे मिलता है? अक्यूज्ड को। मान लीजिए मैंने कोई क्राइम किया था, अपराध किया था, तो इसका जो एडवांटेज है वो किसे मिलेगा? इसका एडवांटेज मुझे मिलेगा। आपने अपराध किया था, इसका एडवांटेज आपको मिलेगा। अगर प्रोसिक्यूशन का, पुलिस का या सरकार की तरफ से जो केस है वो कमज़ोर है तो इसका जो ज़्यादा बेनिफिट है वो आपको मिलेगा।
काफ़ी सारे लैक्यूनाज होते हैं। जी हाँ, छोटी-छोटी ऐसी भूल चूक होती है जिसका फ़ायदा उठाया जाता है और क्रिमिनल मैटर्स में, आपराधिक केसेस में जो अपराध करने वाला व्यक्ति वो बच जाता है। हालांकि है तो ये ठीक नहीं, लेकिन फिर भी किसी तरह से भी किसी ऐसे व्यक्ति को जिसने अपराध नहीं किया है उसे सजा मिल जाए, ये काफ़ी ज़्यादा गलत होगा। इस वजह से कानून ऐसा मानता है कि नहीं, हम पहले पूरी चीज़ों को समझ लें, साक्ष्य देख लें, उसके बाद में ही कोर्ट आपको सजा देगी। अदरवाइज अगर कुछ ऐसी चीज़ है जो ये इंडिकेट करे कि जहां पर जो प्रोसिक्यूशन का केस है, जो सरकार का केस है, जो पुलिस ने अपने एविडेंस कलेक्ट किए हैं वो कमज़ोर है, तो वहाँ पर जो अक्यूज्ड पर्सन है, जो आरोपी है, उसे इसका बेनिफिट मिल जाता है। अब दो चीज़ें हो सकती हैं, एक तो वहाँ जहाँ पे प्रूफ करने की कोशिश की गई लेकिन एक जगह साबित हो रहा है, एक जगह साबित नहीं हो रहा है, एक जगह आपको बेनिफिट मिल रहा है और एक जगह आप फंस रहे हैं, तो ज़्यादा जो कोर्ट आपको फेवर करेगी ना, वो इस बात पे करेगी कि आप जहां पे नहीं फंस रहे हैं, जहां पर ऐसा लगता है कि आप निर्दोष हैं, उसके ऊपर कोर्ट ज़्यादा एम्फेसिस करेगी, ज़्यादा ध्यान देगी, बशर्ते एक पॉइंट को पकड़कर जहां से ये साबित हो कि आपने कोई अपराध किया है। इस वजह से ज़्यादातर जो अपील के मामले होते हैं, कोर्ट ये लैक्यूनास देखती है कि भाई ट्रायल कोर्ट ने कहाँ पर गलती की है और उसके आधार पर जो अपील होती है, क्रिमिनल अपील्स होती हैं, वहाँ पर हाई कोर्ट या ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से कई बार ज़मानत दे दी जाती है, सस्पेंशन सेंटेंस के केसेस होते हैं, वहाँ पे ज़मानत मिल जाती है या और भी तरीके से। तो विटनेस काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, गवाह काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर वो गवाह से या साक्ष्य से ये साबित नहीं होता है कि आपने ऐसा कोई अपराध किया, तो डेफिनेटली उसका एडवांटेज आपको ज़रूर मिलेगा। इसके साथ ही अगर आपके केस में वीकनेस है तो उसका भी एडवांटेज आपको मिलेगा, डिफेंस को यानी सरकार को या पुलिस को या गवर्नमेंट को उसका एडवांटेज नहीं मिलेगा। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात होती है। और burden of proof किसके ऊपर होता है? स्पष्ट तौर पर जो सरकार है, burden of proof सरकार के ऊपर रहता है। इसका मतलब जो राज्य सरकार है वो साबित करेगी कि आपने अपराध किया है। राज्य सरकार को आप प्रोसिक्यूशन भी समझ सकते हैं। आपको जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। साथ ही साथ कोई प्रश्न है आप मुझे बात कर सकते हैं। आसान शब्दों में आपको कानून की जो भाषा है वो समझाने का मैं करता हूँ प्रयास। इस वजह से नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर बात करना चाहते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है जहाँ से डायरेक्टली आपकी और मेरी हो जाएगी बात। मिलेंगे अगले वीडियो में। आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें।